Msc chemistry semester two का syllabus आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपका भी syllabus सेम है, आपको भी सेम सब्जेक्ट्स हैं, तो आपके लिए ये प्लस पॉइंट है कि आपको इन सब्जेक्ट्स के सिंपल हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, जिससे आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें है first subject inorganic, second organic, third physical and fourth जो है वो है ग्रुप थ्योरी एंड स्पेक्ट्रोस्कोपी। सबसे पहले इनऑर्गेनिक Chemistry का syllabus देख लेते हैं कि कौन से टॉपिक्स जो हैं वो syllabus में पूछे गए हैं। एंड अगर आपके पास syllabus है तो फटाफट से मैच करते जाइए, जिस भी यूनिवर्सिटी के हो आप, आप अपना syllabus मैच करते जाओ, ठीक है, क्योंकि सारी यूनिवर्सिटी में सेम ही होता है ऑलमोस्ट। यूनिट फर्स्ट में तनाबे सुगानो इंपॉर्टेंट है, हेट्रो पॉलीएसिड एंड सॉल्ट्स इंपॉर्टेंट है। सेकंड यूनिट में आपसे पूछा जाएगा magnetic exchange and spin cross over, ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Optically active metal chelates, okay. And unit third में कॉम्प्लेक्सेस से रिलेटेड पूछा गया है, सारे ही कॉम्प्लेक्सेस आप लर्न करोगे। मेटल क्लस्टर जो है वो छोटी सी यूनिट है तो आप कवर कर ही लोगे आसानी से, कुछ भी स्किप मत करना उसमें से। उसके बाद है ऑर्गेनिक Chemistry। ऑर्गेनिक Chemistry में यूनिट वन में रिएक्शन मैकेनिज्म पूछा गया है, तो आपको टाइप ऑफ मैकेनिज्म अच्छे से समझने हैं, उसका काइनेटिक्स समझना है। कर्टिन हैमेट इक्वेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आइसोटोप इफेक्ट जो है वो शॉर्ट फॉर्म में पूछा जाता है। Addition to the carbon carbon multiple bond, इसमें भी फर्दर आ जाती है रिएक्शन, नेमिंग रिएक्शन जैसे कि माइकल रिएक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल, फ्री रेडिकल्स इसमें आ जाते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कोरिंग होते हैं। यूनिट टू में हम देख लेते हैं कि addition to the carbon hetero atom multiple bonds, तो यहाँ पर भी नेमिंग रिएक्शन है जैसे Claisen rearrangement and Mannich reaction. Unit third में फ्री रेडिकल रिएक्शन है जो हंसडीकर रिएक्शन इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड फ्री रेडिकल रीअरेंजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एलिमिनेशन रिएक्शन में अटैकिंग बेस, लिविंग ग्रुप, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं जो कॉमन हमने ऑलरेडी पढ़ी है, तो जैसे ही आप पढ़ोगे आपको ईजिली समझ आती जाएंगी। पेरीसाइक्लिक रिएक्शंस में नेमिंग रिएक्शंस जो भी आए आपने सारी की सारी करके जानी है। एक रिएक्शन आपको मैं पक्का बता रही हूँ, Claisen Cope and aza Cope rearrangement, second fluxonium rearrangement and ene reaction पक्का करके जाना। उसके बाद है फिजिकल Chemistry, जिसमें यूनिट फर्स्ट में पूछा गया है kinetic salt effect, steady state reactions and Marcus theory के बारे में पूछा गया है। नेमिंग रिएक्शन आपको पक्का ही करनी होती है क्योंकि वो आपको पता है कि वो आएगी आएगी एंड आप इजीली लर्न कर लेते हो, स्कोर भी अच्छा कर लेते हो उसमें से। तो यूनिट वन तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसमें से कुछ भी स्किप नहीं कर सकते हो। एग्जामिनर का कोई पता नहीं है कि वो कौन सा क्वेश्चन उठा ले। तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट भी रख सकते हो क्योंकि मैं अगर एक एक टॉपिक्स आपको बोलकर बताऊंगी तो वीडियो जो है वो लेंथी हो जाएगी, आप इतना सुन भी नहीं पाओगे, ठीक है। लिसनर के लिए इतना कैपेसिटी भी नहीं होती है। उसके बाद है मैक्रोमोलिक्यूल्स, ठीक है। तो आप ये भी चॉइस में भी रख सकते हैं, जैसे आपसे कोई यूनिट कवर नहीं हो पा रही है तो आप चॉइस में रख सकते हो। जैसे यूनिट वन में आपको दो टॉपिक्स के फर्दर टॉपिक्स बताए गए हैं, जो भी टॉपिक आपको मेन टॉपिक लर्न होता है आप उसमें बेस्ट करें। उसके बाद यूनिट थर्ड में सरफेस Chemistry के ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस जो हैं वो कवर किए हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो प्रीवियस ईयर में पूछी गई हैं। तो आपको क्या करना है, टॉपिक का नेम लिखना है, बाय Chemistry queen लिखकर सर्च कर देना है, आपको वो टॉपिक जो है यूट्यूब पर मिल जाएगा टॉप पर। एंड जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको ईजिली एक्सप्लेनेशन मिलेगी जो आपको टीचर भी नहीं समझाता है वैसी। उसके बाद है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एंड इलेक्ट्रोकैटालाइसिस, ठीक है। तो टाफ्ट प्लॉट इसमें इंपॉर्टेंट है, डिबे हकल ट्रीटमेंट इंपॉर्टेंट है, एंड इलेक्ट्रो कैटालिसिस में इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाफ वेव पोटेंशियल भी इंपॉर्टेंट है। सो, उसके बाद आ जाते हैं अब फिजिकल Chemistry के बाद हमारा सब्जेक्ट है group theory and spectroscopy and diffraction methods. इसमें ग्रुप थ्योरी में आपसे सिमेट्री एलिमेंट्स जैसे सिमेट्री ऑपरेशंस, तो यूनिट वन जो है वो ग्रुप थ्योरी से रिलेटेड है। सेकंड जो है वो स्पेक्ट्रोस्कोपी से रिलेटेड है, जिसमें आपसे माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोस्कोपी, वाइब्रेशन स्पेक्ट्रोस्कोपी पूछी गई है। यूनिट थर्ड भी molecular spectroscopy and photo electric effect को कवर करती है। एंड यूनिट थर्ड में ही जो थर्ड वाला आप देख सकते हो वो डिफ्रैक्शन है, जिसमें ब्रैग्स कंडीशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Franck O'Donn principle unit third में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूनिट फोर में एन एम आर जो है उसका प्रिंसिपल जैसे केमिकल शिफ्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, deshielding and spin spin interaction important है। न्यूक्लियर क्वाड्रापोल रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी में ये सारी की सारी जो टर्म्स हैं वो शॉर्ट फॉर्म में पूछी जाती है एग्जाम में, तो सारी ही करके जाना।
सो, अगर आपका भी यही syllabus है एंड यही टॉपिक्स हैं तो आप मेरे हैंड रिटन नोट्स फॉलो कर सकते हैं जो ऑलरेडी बने हुए हैं। जस्ट आपको रिवीजन करनी होती है, पीडीएफ फॉर्म में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, तो ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें।